इस्राइल और हमास के बीट जंग का सिलसिला लगातार जारी है दिन बदिन युद्ध और जादा विध्वन्शक रूप लेता जा रहा है इस्राइल के हमलों में गाजा के निर्दोश जनता और बच्चों को इसका प्रहार भुगतना पड़ रहा है लेकिन इस्राइल को जवाब देने के लिए हमास के लड़ाके भी पीछे नहीं हट रहे है रिपोर्ट के मुताबिक गाजा के खान युनिश शहर में इस्राइली बलों के साथ जंग जारी है दोनों तरफ से भारी गोली बारी और हमले किये जा रहे है रिपोर्ट में दावा किया गया कि इसराइली सेना को इस कारवाई में काफी लुकसान भी पहुचा है इस खड़ी में अलकसम ब्रिगेड ने पुस्टी की है कि उसके लड़ाकों ने शावास का इस्तमाल करके एक इसराइली सेन ने वहाग को निशाना बनाया दक्षिडी गाजा पट्टी में खान यूनिस शहर के उत्तर में इस्तित हमाट टाउन में इसराइली सेना को ले जा रहे वहाग को निशाना बनाया इसके साथ ही अलकसम ब्रिगेट का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें वह इसराइली ड्रोन को हवा में ही मार गिराते हैं अलकसम ब्रिगेट के लड़ाकों ने अल यासीन 105 एंटी टैंक मिसाइल और टेंडैम गोले का उपयोग करके एक इसराइली सेन निवहाक और एक मर्कवा टैंक को भी निशाना बनाया जंग में हो रहे हमले यही नहीं रुके अलकसम ब्रिगेट के साथ साथ अलकुच ब्रिगेट ने गाजा में इसराइली फोर्स पर जबरदस्थ हमला किया अलकुच ब्रिगेट ने पुष्टी की कि उनके लड़ाकों ने एंटी टैंक मिसाइलों का उपयोग करके मध्य शेत्र में अलजहरा शहर के उत्तर में कई इसराइली सेन निवहानों को निशाना बनाया इन हमलों के चलते इसराइली कबजे वाली सेना हताहत हो गई अलकुच ब्रिगेट के लड़ाकों और इसराइली सेना के साथ टकराफ के दोरान कुछ लोगों के मारे जाने और खायल होने की भी खबर है हमास की सैन निशाका अलकासिम ब्रिगेड ने हाल ही में खान युनिस में इसराइल बल को दो मंजिला इमारत में फसाया और उसके बाद उसे बम से उड़ा दिया अलकासिम ब्रिगेड के इस दावे की पुष्टी खुद इसराइली सेना ने की थी इस बीच जबालिया शिविर में मुजाहिद दीन ब्रिगेड ने कम दूरी की मिसाईलों का उप्योग करके इसराइली सेनिकों की एक सभा को निशाना बनाने की पुष्टी की वही अलकुट्स ब्रिगेट के लड़ाकों ने अलकसा शहीद ब्रिगेट के लड़ाकों के साथ मिलकर इसराइली फोर्स पर हमला बोला था जैसे जैसे इसराइली फोर्स गाजा में आगे बढ़ रही है उसे कई ताकतों का सामना करना पड़ रहा है कई हमलों से होकर गुजरना पड़ रहा है इस जंग में अब तक दोनों देशों के कई सैनिक युद्ध में अपनी जान गवा चुके है लेकिन इसराइली पीम नितन्याहो ने हमास के खात्मे की कसम खा रखी है इस जंग को कई दोशों ने रोकने या युद्ध विराम की भी कोशिश की लेकिन ये जंग रोकने की बजाए और भैंकर हो गई 7 अक्टूबर को हमास के सबसे बड़े हमले में इसराइल में लगभग 1160 मौते हुई फिलिस्तीनी ग्रूप ने लगभग 2500 इसराइली और विदेशी लोगों को भी बंधक बना लिया था लेकिन इसके बाद इसराइली सेना के हमले से गाजा और वहां के लोगों को भारी नुकसान उठाना पड़ा गाजा के स्वास्य मंत्राले के मुताबिक इसराइल के जवाबी अभियान में गाजा में 31,000 से जादा फिलिस्तीनी मारे गए है गाजा में 23,000,000 लोगों में 85,000 से जादा बेघर हो गए है जबकि तकरीबन 72,000 से जादा लोग घायल हो गए है गाजा की एक चौथाई अबादी खाने पीने की गंभीर समस्या से गुजर रही है